हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 टू 8 की worksheet number GS 4, जो कि 7th of August 2021 की worksheet है। और यहाँ पे आप अपना, अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। आज का टॉपिक है सोर्सेज ऑफ वाटर। तो चलिए शुरू करते हैं। Dear students, we get water from different sources. Water is very important for life. All the living beings need water to survive. देखो, वाटर हमें बहुत अलग-अलग सोर्सेज से मिलता है, जैसे कि रेन है, हैंडपम्प है, टैप है, रिवर, पॉन्ड, पूल। तो ये सारी चीज़ें हैं सोर्सेज ऑफ वाटर। और वाटर हम सबकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ह्यूमंस के लिए, एनिमल्स के लिए, प्लांट्स के लिए, हर एक, अ, के लिए जो वाटर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और हर किसी को सर्वाइवल के लिए, डेली नीड के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखो यहाँ पे दे रखा है from where do we get drinking water. अगर हमें पानी पीना है तो हमें कहाँ से मिलता है, ये क्वेश्चन यहाँ पे अराइज होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आपके यहाँ पानी पीने के लिए कहाँ से आता है। हर किसी के यहाँ हो सकता है किसी के यहाँ टैप से पानी आता हो, किसी के यहाँ हैंडपम्प से आता हो, कोई वेल से लेकर आता हो। तो हर किसी के यहाँ जो सोर्स है वाटर का वो अलग-अलग होगा। तो जो भी है आप वो यहाँ पे लिख देना, ठीक है। अब इसके बेसिस पे देखो हम फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Look at the pictures and complete the spellings. तो ये हमें क्या दे रखा है, ये है हैंड पंप। तो यहाँ पे लिख देंगे हम H A N D P U M P, hand pump. Second है वेल, तो ये W E double L well. Third हम यहाँ देख रहे हैं कि रेन हो रही है, that is R A I N rain. Next ये है पॉन्ड, तो P O N D pond. फिर ये क्या है, सी, तो एस ई ए सी। ये सारे सोर्सेज ऑफ वाटर हैं, ध्यान रखना, इन सबसे हमें पानी मिलता है। हैंडपम्प से भी हमें वाटर मिलता है, वेल से भी, रेन से भी, क्योंकि रेन जब होती है तो ये रेन वाटर अलग-अलग वाटर बॉडीज़ में जाता है और उसको फिर हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है पॉन्ड, पॉन्ड से भी हमें वाटर मिलता है, सी से भी वाटर मिलता है। नेक्स्ट है river, R I V E R river, तो रिवर से भी हमें वाटर मिलता है। तो ये सारे ही सोर्सेज हैं वाटर के, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर 2 कह रखा है choose the correct word from the bracket to complete the sentence. हमें स-, अ, इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है और कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे देखो हर एक सेंटेंस में दो ऑप्शंस दे रखे हैं, हमें करेक्ट ऑप्शन को चूज़ करना है। फर्स्ट पार्ट है blank is the main source of water. तो रेन या हैंड पंप, कौन सा मेन सोर्स है वाटर का? तो यहाँ पे हम देखेंगे मेन सोर्स जो है वाटर का वो है रेन।
क्योंकि जब रेन होती है ना तभी रिवर में वाटर आता है और पूल में वाटर आता है, सी में, ओशन, ओशन वगैरह में तो ऑलरेडी पानी होता ही है, बट जो स्मॉलर वाटर बॉडीज़ हैं उनमें पानी तभी आता है जब रेन होती है। और यही रीज़न है कि जब बारिश वाला समय होता है तब बहुत ज़्यादा पानी होता है हर एक वाटर बॉडी में, और जब गर्मियों वाला मौसम आ जाता है और बारिश नहीं हो रही होती है तब पानी की कमी हो जाती है, ठीक है। सेकंड है dash is dash river is the source of water for Delhi. तो हमें देखना है कि पानी का सोर्स दिल्ली के लिए क्या है, गंगा रिवर है या यमुना रिवर है। तो दिल्ली में कौन सी रिवर है? एक ही रिवर है, वो है यमुना रिवर। तो इसका आंसर हो जाएगा यमुना, ठीक है। अब हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है blank is the largest water body on earth, और ऑप्शन है पॉन्ड या सी। अगर हम पॉन्ड या सी में बात करें लार्जर वाटर बॉडी की, मतलब कौन सा दोनों में से ज़्यादा बड़ा है, तो वो है सी। तो यहाँ पे ऑप्शन थर्ड में आ जाएगा आंसर सी। फोर्थ है blank is the source of water in villages, यानी गांव में वाटर का क्या सोर्स है, गांव में पानी कहाँ से आता है, हैंड पंप से आता है या सी से आता है। तो जनरली जो गांव हैं उनमें हैंड पंप लगे होते हैं जहाँ से लोग पानी लेते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा हैंड पंप, हैंड पंप, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ है farmers get water from blank for their fields. जो किसान होते हैं उन्हें अपने खेत के लिए पानी कहाँ से मिलता है, रिवर्स से या टैप से। तो टैप से तो देखो खेतों में पानी डालना पॉसिबल नहीं है, वो बहुत टफ जॉब है। तो इसका आंसर है रिवर, क्योंकि रिवर के थ्रू ही वाटर जो है वो फील्ड्स में लाया जाता है अलग-अलग तरीके से। तो ये था आज की हमारी worksheet जो कि सिक्स टू एट के लिए कॉमन worksheet आई हुई है, और यहाँ पे हमें बता रखा था ये टॉपिक जो कि है सोर्सेज ऑफ वाटर। और आप अपनी डेली लाइफ में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि हमारे आसपास पानी आ रहा है तो वो कहाँ से आ रहा है। एंड I hope ये worksheet आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.